नमस्कार, आर्पी व्यास क्लासेज में आपका हार्दिक श्वागत है ये रियल नंबर्स पर तीसरा वीडियो है पहले दो वीडियो में हमने कुछ रियल नंबर्स इस्पेसल टाइप के पहले पिर यूकलीट डिविजिन नेमा और उसपे रिलिटेट एक अच्छा कोस्वा दा इस वीडियो में भी हम यूकलीटस डिविजिन निखमा पर एक अच्छा कोस्वाद सो गछी तरह मैं तो समझ केंडैंब, अच्छा रहेगा हिंदी में पढ़ें तो यह है कि किसी भी धनात्मक विश्म पूनांग संक्या को 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3 या 6Q प्लस 5 के रूप में व्यक्त किया जा सकता है देखें यूक्लिड डिविजिन लीमा जो है वो है A is equal to BQ प्लस R अब A is equal to BQ प्लस R को यहां कैसे अपले करें पिछले कोशन में तो क्या था कि हमें एक positive integer का cube करना था यहां इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है हमें किसी भी positive integer का cube square अगर नहीं करना है simply positive odd integer की बात यहां चल रही है तो वहां तो आपने ध्यान दिया होगा 0,1 और 8 आ रहे थे हमने सोचा था 0 का cube 0,1 का cube 1 और 2 का cube रहता है यहां ऐसा कुछ नहीं करना है लेकिन यहां एक बात देखिएगा 9 आपको दिख रहा बार बार स्वरी 6 आपको दिख रहा है यहां पर 6,6,6 इसका मुलट divide किसे करना चाहिए 6 से किसी भी positive integer को जब आप 6 से divide करेंगे तो जो remainder बचेगा या जो r की value होगी वो क्या होगी 0 या 1 या 2 या 3 या 4 या 5 6 नहीं बचेगा तो मैं यह कहना चाहता हूं कि a is equal to b q plus r मैं अगर मैं कुछ समय के लिए कुछ positive integer को मैं x 1 लूँ तो मैंने a की जगा x लिख दिया b मैं किसे divide कर रहा हूं 6 से क्यों क्यों कि कुछ से ने बार बार यहां पर 6 आ रहा है कि यह जो अपने नंबर है यूक्लिट डिविजन निमा की वेस्टू क्या बन जाएंगे अब अब क्या क्या बन जाएंगे तो आप ध्यान से कर देखें तो 6 q 6 q plus 1 6 q plus 2 यह देखेगा यह इमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे लिखें क्योंकि 0 से लिखें पांच तक 6 digit होता है अब आप देखें हमें प्रूब करना है कि जो पॉजिटिव और इंटेजर की बाद चल रही है अब इसमें कौन सा और है कौन से बने इसमें चर्चा करेंगे तो आप जहां से इसमें जो जहें देखें तो यहां 6q 2 से डिवाइट हो सकता है यह 6q प्लस 1 कभी 2 से डिवाइट data never тр लेकिन 6q प्लस 2 में फिड्र 20 से इसको डिवाइट कर सकते हैं यह नहींए कर सकते इसको कर सकते और इसको नहीं कर सकते जाना कि अगर시 लिए फट इन ये सबमनें अगरं बात करें सिंप्ली कि ये मालें यिए 12 थीद 156-7-8-9-10 और 6 व्हास पॉजिटीघ है ऐं अगर हम कहां कि यह और है यह क्या ओगाowane फिर यह ओड यह क्या होगा इवन यह और यह यह बहुत हो हसा एक होता है एक कई होता है एक में जूडएंगे दो आएगा दोटने तीन आएगा तीन में जूडएंगे चार आएगा और इसी प्रकार से अब अगर मैं आपसे कहुं यह इवन इंटेजर है अगला क्या होगा ही और पिर उसका अगला क्या होगा एवन मैंने का रहा एक एक अंतर होता है इसके अंतर यहां फिर अपने उसी बात पर आ रहे हैं तो देखिए ध्यांसे यह जो 6Q है क्या मैं 6Q को 2 into 3Q नहीं कह सकता बिल्कुल कह सकता हूं 6Q plus 2 को 2 common ले लो 3Q plus 1 और 6Q plus 4 को 2 common ले लो 3Q plus 2 इन सब में जो common factor वो 2 है यानि यह सभी ही 2 से divisible है और 2 से जो divisible होता है वो होता है even number यान हम कह सकते हैं कि यह जो है 6Q even है 6Q plus 2 even है 6Q plus 4 even है इसका मतलब इन से जो अगले होंगे वो क्या हो जाएंगे और हो जाएंगे जैसे वापस बात करते हैं अगर यह even है definitely यह और हुआ यह even है यह odd हुआ यह even है यह odd हुआ और जावे 6Q plus 1 6Q plus 3 और 6Q plus 5 तो यह इस तरह से हम कह सकते हैं कि पहले बात ही है यह जो मैंने 3 बताया दे 6Q 6Q plus 2 6Q plus 4 यह सारे even integers हैं क्योंकि 2 से divide हो रहे हैं और यह even है जो अगली होंगे वो odd होंगे यह 6Q plus 1 6Q plus 3 and 6Q plus 5 are odd integers positive it means any positive odd integer is of the form 6Q plus 1 6Q plus 3 6Q plus 5 6Q plus 1 6Q plus 3 6Q plus 5 hence prove and it is all over about this video thank you